हेलो एवरीवन, आप सब लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत है। आज हम लोग जो ऑर्गेनिक कन्वर्शंस जो है वो देखेंगे aldehydes, ketones and carboxylic acid का, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है और अगर आप लोग क्वेश्चन नंबर वन से लेके फोर्थ तक अभी तक नहीं देखे हैं तो पहले वो सब वीडियो को देख लीजिए, ठीक है, क्योंकि वो सबसे आप लोगों को हेल्प मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। Question number fifth, how you can convert the following. First जो है वो क्या है, propanone, propanone to propan two ol. तो प्रोपानोन जो होता है वो C H three C double bond O single bond C H three, इसको प्रोपानोन बोला जाता है। इससे हम लोगों को प्रोपान टू ऑल में कन्वर्ट करना है, मतलब ये है प्रोपान टू ऑल, ठीक है। तो प्रोपान टू ऑल में कन्वर्ट करने के लिए हम लोगों को रिड्यूसिंग एजेंट का ज़रूरत पड़ता है, ठीक है। इसके लिए हम लोग क्या यूज़ कर सकते हैं, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड यूज़ कर सकते हैं, या तो सोडियम बोरोहाइड्राइड यूज़ कर सकते हैं, या तो palladium along with hydrogen catalytic hydrogenation use कर सकते हैं, ठीक है। इसमें से ये तीनों में से कोई भी अगर एक आप यूज़ करते हो तो ये जो है एसीटोन जो है वो प्रोपान टू ऑल में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। मतलब प्रोपानोन जो है वो प्रोपान टू ऑल में कन्वर्ट हो जाएगा। अभी सेकंड वाला देखते हैं, प्रोपानोन टू प्रोपीन। प्रोपानोन को सबसे पहले हम लोग को रिडक्शन करना है, similarly lithium aluminium hydride use करेंगे तो किस में कन्वर्ट हो जाएगा, ये C H three C H O H में कन्वर्ट हो जाएगा, single bond C H three होगा, ठीक है। इसको अगर हम लोग कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड का प्रेजेंस में अगर हीट करते हैं, concentrated H two S O four के प्रेजेंस में अगर हीट करते हैं तो यहाँ से वाटर निकल जाएगा और ये प्रोपीन में कन्वर्ट हो जाएगा, C H three C H double bond C H two में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। अब थर्ड वाला देखते हैं। थर्ड जो है butanol to butanoic acid. Butanol को अगर हम लोग ऑक्सीडेशन करते हैं, ब्यूटानॉल क्या होता है, C H three C H two C H two O H, इसको ब्यूटानॉल बोला जाता है। ब्यूटानॉल को अगर हम लोग ऑक्सीडेशन करते हैं, ठीक है, कैसे ऑक्सीडेशन करते हैं, chromium trioxide, chromic oxide along with sulphuric acid, इसको कौन सा रिएजेंट बोला जाता है, जोन्स रिएजेंट बोला जाता है, ठीक है। तो इससे ये किस में कन्वर्ट हो जाता है, C H three single bond C H two single bond, ये वाला क्या था, ब्यूटानॉल था ना, तो ब्यूटानॉल ये टू हो जाएगा, ठीक है। Meth eth prop but, C H two C H two single bond C double O H, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर फोर्थ देखते हैं, ethanal to two hydroxy propanoic acid, ठीक है। इथेनॉल जो है यह है ethanal C H three C double bond O single bond H ठीक है? इसको अगर हम लोग एच सी एन के साथ रिएक्शन करवाते हैं तो कॉरस्पॉन्डिंग साइनोहाइड्रिन बन जाएगा। C H three single bond C H single bond O H single bond C N अब इसको अगर हम लोग हाइड्रोलाइसिस करते हैं, कैसे? H plus along with water plus heat देते हैं तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? कॉरस्पॉन्डिंग एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा। O H single bond C double O H ठीक है? अब नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ ठीक है? यही है टू हाइड्रोक्सी प्रोपानोइक एसिड देखो one two two hydroxy propanoic acid ठीक है ना? अब क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखते हैं ethanal to but two ene one al ethanal जो है C H three single bond C H double bond O ethanal से हम लोग को क्या करना है? But two ene one al में कन्वर्ट करना है, ठीक है? तो हम लोग जानते हैं इसको अगर डाइल्यूट एन के साथ रिएक्शन करवाते हैं तो इसको, इसका क्या होता है? एल्डोल कॉन्डेंसेशन रिएक्शन बनता है और इससे क्या बनता है? C H three C H single bond O H single bond C H two single bond C H O ठीक है? इसको अगर हम लोग हीट करते हैं तो इससे क्या बन जाएगा? C H three single bond C H double bond C H single bond C H O ठीक है? देखो ये वाला क्या है? But two ene one al but two ene one al है, ठीक है? Question number six question number six में क्या बोला गया? Ethanal to three hydroxy butanal ethanal to three one two three three hydroxy butanal ठीक है? ये तब आप लोगों का होमवर्क है। अगर आप लोग समझे हो ये इसको तो बना पाओगे। Question number seventh question number seven जो है वो वाला क्या है? इथेनॉल टू एसीटोन ये एक अच्छा रिएक्शन है। Ethanol C H two O H ठीक है? आ, क्या बोला गया? इथेनॉल इथेनॉल मतलब C H three C H two O H से हम लोगों को किसमें कन्वर्ट करना है? एसीटोन में कन्वर्ट करना है। लेकिन एसीटोन में कन्वर्ट करने के लिए सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे? इसको कॉपर 573 डिग्री मतलब 73 केल्विन अगर देते हैं, ठीक है? तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? C H three single bond C H double bond O में कन्वर्ट होगा, इथेनॉल में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है? अब इथेनॉल को अगर हम लोग क्या करते हैं C H three M G B R along with अगर हम लोग वाटर देते हैं या तो एच थ्री ओ प्लस देते हैं तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? C H three single bond ये कहाँ पे अटैक करता है? यहाँ पे अटैक करता है। तो obviously C H three C H single bond O H single bond C H three में कन्वर्ट हो जाएगा, है ना? इसको अगर हम लोग फिर से copper and 573 kelvin temperature देंगे तो यहाँ से क्या होगा? Water sorry minus two H हो जाएगा। डीहाइड्रोजेनेशन होता है। डीहाइड्रोजेनेशन होगा, यहाँ से एच निकलेगा, यहाँ से एच निकलेगा तो तब क्या बन जाएगा? C H three single bond C double bond O single bond C H three ठीक है? तो बन गया ना इथेनॉल टू एसीटोन। अब जो है question number eight, question number eight जो है वो वाला क्या है? Acetylene to acetic acid. Acetylene acetylene मतलब क्या होता है? C H triple bond C H. इसको हम लोगों को किसके साथ रिएक्शन करवाना है? H plus comma water twenty percent sulphuric acid in presence of H G two plus at three hundred thirty three kelvin temperature. तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाता है? C H three single bond. सबसे पहले इसका हाइड्रेशन होगा, मतलब इसके साथ क्या जुड़ेगा? एक हाइड्रोजन जुड़ेगा, इसके साथ क्या जुड़ेगा? एक ओ एच जुड़ेगा, मतलब C H two single bond C H single bond O H, ठीक है, C H two double bond C H single bond O H, ठीक है। ये जो है ये प्रोडक्ट क्या हो जाता है? इसका टोटोमेरिज्म होता है, टोटोमेराइजेशन से ये किसमें कन्वर्ट हो जाता है? ये बॉन्ड जो है ये इधर घूमता है और ये इधर चला आता है, मतलब क्या बन जाएगा वहाँ से? C H three single bond C H O, ठीक है। देखो यहाँ पे समझा देते हैं ये वाला कैसे हुआ है। देखो देखो ये वाला ऐसा है, सी एच टू को हम लोग कैसे लिख सकते हैं? पहले ऐसा था, सी एच ट्रिपल बॉन्ड था, अगर वाटर जुड़ जाएगा तो क्या होगा? इसके साथ एक एच जुड़ेगा, इसके साथ एक ओ एच जुड़ेगा। आया समझ में? तो इसके बाद क्या हो जाता है, ये जो बॉन्ड है ये इधर घूमता है, ये वाला बॉन्ड इधर चला आता है। अगर इधर चला आता है तो ये बॉन्ड और हाइड्रोजन के साथ मिलके क्या बना देगा? सी एच थ्री बना देगा, ठीक है, सी एच थ्री बनाएगा। उसके बाद क्या होगा, सी एच जैसा था था यहाँ पे सी एच के साथ डबल बॉन्ड ओ, इसीलिए C H three C H O बन जाता है, ठीक है। आप क्वेश्चन नंबर नाइन्थ को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन जो है वो वाला क्या है, ethyl cyanide to ethanoic acid. Ethyl cyanide क्या है, C H three single bond C H two single bond C N ethyl cyanide, ठीक है। इथाइल साइनाइड को अगर हम लोग H plus के प्रेजेंस में अगर हीट देते हैं तो ये वाला किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, H, H plus comma water के प्रेजेंस में अगर हीट देते हैं तो इसका हाइड्रोलाइसिस होता है। कंप्लीट हाइड्रोलाइसिस से हम लोग जानते हैं ये C H three C H two C double O H में कन्वर्ट हो जाता है ना। तो इसको हम लोगों को किसमें कन्वर्ट करना है, इथानोइक एसिड में कन्वर्ट करना है। मतलब हम लोगों को एक कार्बन एटम कम करना है। कार्बन एटम कम करने के लिए हम लोगों को क्या करना है, हॉफमैन्स ब्रोमोएमाइड डिग्रेडेशन करना है। इसीलिए ही हम लोग इसको अमोनिया मिला के हीट देंगे। देंगे तो क्या होगा, माइनस वाटर निकल जाएगा और ये जो है कॉरस्पॉन्डिंग एमाइड में कन्वर्ट हो जाएगा। मतलब C H three C H two single bond C O single bond N H two, amide में कन्वर्ट हो गया। अब जो एमाइड है, इस एमाइड को अगर हम लोग ब्रोमीन एन ओ एच के साथ रिएक्शन करते हैं, किसके साथ, ब्रोमीन एंड एन ए ओ एच के साथ रिएक्शन करवाते हैं, तो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, ये कॉरस्पॉन्डिंग एमाइन में कन्वर्ट हो जाएगा, C H three C H two N H two में कन्वर्ट होगा। आया समझ में? अब जो C H three C H two N H two जो है, इसको अगर हम लोग क्या करते हैं, सोडियम नाइट्राइट एच सी एल के साथ रिएक्शन करवाते हैं, sodium nitrite along with H C L, मतलब नाइट्रस एसिड के साथ अगर रिएक्शन करवाओगे तो क्या बन जाएगा, ये C H three single bond C H two single bond O H corresponding alcohol में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। इसको जब भी हम लोग ऑक्सीडेशन करते हैं, ऑक्सीडेशन करने के लिए हम लोग alkaline K M N O four along with H plus भी यूज़ कर सकते हैं, या तो डायरेक्टली हम लोग C R O three sulphuric acid use कर सकते हैं, या तो एसिड डाइक्रोमेट यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो इससे ये वाला किस में कन्वर्ट हो जाता है, C H three single bond C double O H में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। तो ये ऐसे है ethyl cyanide to acetic acid में कन्वर्शन, ठीक है। अब जो है साइक्लोहेक्सानॉल टू साइक्लोहेक्सानोन में कन्वर्शन, ठीक है। तो साइक्लोहेक्सानॉल जो है ऐसा होता है देखने में, साइक्लोहेक्सानॉल, ठीक है। साइक्लोहेक्सानॉल को अगर हम लोग ऑक्सीडेशन करते हैं, या तो इसको अगर हम लोग कॉपर 573 केल्विन टेम्परेचर देते हैं, या तो क्रोमियम ट्राइऑक्साइड देते हैं, ठीक है, तो इससे इसका ऑक्सीडेशन होता है।
और ये साइक्लो हेक्सानोन में कन्वर्ट हो जाता है। इन कार्बन डाइसल्फाइड यूज़ कर सकते हैं या तो पिरिडीनियम क्लोरोक्रोमेट भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर इलेवन को देखते हैं, टोलुइन टू बेंजोइक एसिड। ये बहुत ही इजी है। टोलुइन जो है मिथाइल बेंजीन है। टोलुइन को अगर हम लोग अल्कलाइन के एम एन ओ फोर मतलब K M N O four along with O H minus alkaline K M N O four, second जो है वो एच थ्री ओ प्लस देते हैं तो ये बेंजोइक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है। सिर्फ यहाँ पे ऐसा नहीं है कि मिथाइल बेंजीन ही कन्वर्ट होता है। देखो, देखना हम क्वेश्चन नंबर एटीन में देखेंगे कि जो है कोई भी अगर हम लोग इथाइल बेंजीन लेते हैं या तो कोई भी दूसरा कोई अल्काइल बेंजीन लेते हैं, उसका भी कॉरस्पॉन्डिंग ऑक्सीडेशन से वो बेंजोइक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है। मतलब सीधा सा बात है, अगर हम लोग C H two single bond कुछ भी रहे, अगर इस आर लेते हैं, इसको भी अगर हम लोग सेम रिएजेंट यूज़ करते हैं K M N O four alkaline K M N O four second step में एच थ्री ओ प्लस, तो वो बेंजोइक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व जो है bromobenzene to benzoic acid. Bromobenzene B R, इसको जब भी हम लोग मैग्नीशियम के साथ रिएक्शन करवाएंगे तो ये फिनाइल मैग्नीशियम ब्रोमाइड में कन्वर्ट हो जाता है। इसको अगर हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड देते हैं फर्स्ट में, सेकंड में अगर हम लोग एच थ्री ओ प्लस देते हैं तो ये बेंजोइक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है, C double O H benzoic acid में, ठीक है। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टीन्थ देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन्थ यहाँ पे है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में क्या पूछा गया है, टोलुइन टू बेंजीन। तो टोलुइन को सबसे पहले बेंजोइक एसिड में कन्वर्ट कर लो। टोलुइन जो है इसको अगर हम लोग जानते ही हैं, हम लोग alkaline K M N O four, alkaline K M N O four along with heat in the next step H three O plus अगर हम लोग यूज़ करेंगे तो वो बेंजोइक एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा, C double O H benzoic acid में कन्वर्ट होगा। इसको अगर हम लोग एन ए ओ एच के साथ फ्यूज़ करवा देंगे तो ये सोडियम बेंजोएट में कन्वर्ट हो जाएगा। C double O N A इसको क्या बोला जाता है? सोडियम बेंजोएट। इसको अगर हम लोग सोडा लाइम के साथ हीट करते हैं N A O H with C A O along with heat तो ये बेंजीन में कन्वर्ट हो जाएगा, सिंगल बॉन्ड एच। ठीक है, अब हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं। बेंजीन टू एसिटोफेनोन, ये बहुत ही इजी है, 2020 का क्वेश्चन है। बेंजीन को अगर हम लोग C H three C O C L along with anhydrous aluminium chloride अगर रिएक्शन करवाते हैं तो बेंजीन के साथ एक C H three C O group जुड़ जाता है, सी ओ सी एच थ्री, इसको ही बोला जाता है acetophenone. Question number fifteenth, benzene to metanitro acetophenone. सबसे पहले हम लोगों को क्या करना है, सेम स्टेप, बेंजीन को C H three C O C L in presence of anhydrous aluminium chloride reaction करना है, करवाना है। करवाने से क्या बन जाता है, सी सी ओ सी एच थ्री बन जाता है। इसको अगर हम लोग नाइट्रेशन करते हैं, नाइट्रेशन कैसे किया जाता है, concentrated nitric acid plus concentrated sulphuric acid के साथ अगर रिएक्शन करवाएंगे तो ये क्या हो जाता है, यहाँ पे C O C H three group जो है वो डीएक्टिवेटिंग ग्रुप है, तो इसीलिए सी ओ सी एच थ्री का जो मेटा पोजीशन है वो मेटा पोजीशन पे एन ओ टू आता है, तो ऐसे बन जाता है मेटा नाइट्रो एसिटोफेनोन। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन्थ देखते हैं। Question number sixteen, benzoic acid to benzaldehyde. ये तो और भी इजी है, है ना। बेंजोइक एसिड कैसा होता है, सी डबल ओ एच, इसको बोला जाता है बेंजोइक एसिड, है ना। इसको अगर हम लोग S O C L two के साथ रिएक्शन करवाएंगे तो क्या बन जाता है, ये single bond C O C L, ठीक है। बेंजोइल क्लोराइड में ये कन्वर्ट हो जाता है। अब जो बेंजोइल क्लोराइड है, बेंजोइल क्लोराइड को हम लोग जानते हैं हाइड्रोजनेशन अगर करते हैं in presence of palladium and barium sulphate. If you do the hydrogenation of benzoyl chloride uh, on this uh, palladium sulfate, palladium on barium sulfate, then you will get the benzaldehyde. इसको रोजनमंड रिएक्शन बोला जाता है। बेंजोइल क्लोराइड को जब भी हाइड्रोजनेट किया जाता है hydrogen palladium and barium sulphate के प्रेजेंस में, तो बेंजाल्डिहाइड बन जाता है। अब हम लोगों को क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखना है। Benzoyl chloride to benzoic acid to benzaldehyde हो गया है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखो, benzoyl chloride to benzaldehyde, benzoyl chloride to benzaldehyde, तो ये वाला खुद कर लेना। Question number eighteen, question number eighteen जो है बेंजाल्डिहाइड टू बेंजोफेनोन। बेंजाल्डिहाइड जो है ऐसा होता है, बेंजाल्डिहाइड बेंजीन रिंग के साथ single bond C H O, ठीक है। इसको अगर हम लोग क्या करते हैं, P H M G B R के साथ रिएक्शन करते हैं, मतलब this is P H single bond M G B R के साथ, ठीक है। अगर रिएक्शन करते हैं in presence of dry ether, first step में ये वाला रिएक्शन, दूसरा में अगर हम लोग एच थ्री ओ प्लस देते हैं तो one comma one diphenyl methanol बन जाएगा, C H single bond O H single bond that benzene ring. अगर हम लोग इसको अगर ऑक्सीडेशन करते हैं by using chromium trioxide in carbon disulphide, तो तब हम लोगों को क्या मिल जाएगा, बेंजोफेनोन मिल जाएगा, C double bond O single bond, ये बेंजीन रिंग, ठीक है। तो ऐसे हम लोगों को बेंजोफेनोन मिल जाएगा। Ethyl benzene to benzoic acid already मैं बोल चुका हूँ। अब जो लास्ट क्वेश्चन है वो क्या है, benzoic acid to metanitro benzyl alcohol, ये इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन जो है वो आप लोगों का होमवर्क है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी जो है उसमें क्या किया गया है, बेंजोइक, क्या लिया गया है, बेंजोइक एसिड। हम लोग जानते हैं बेंजोइक एसिड को अगर हम लोग S O C L two के साथ रिएक्शन करवाएंगे तो क्या बन जाता है, बेंजोइल क्लोराइड बनता है। बेंजोइल क्लोराइड को अगर हम लोग पैलेडियम बेरियम सल्फेट के प्रेजेंस में अगर हाइड्रोजनेट करते हैं तो बन जाता है बेंजाल्डिहाइड। क्या बन जाता है? बेंजाल्डिहाइड। ठीक है। अब जो बेंजाल्डिहाइड जो है इसका अगर हम लोग नाइट्रेशन करते हैं, कैसे? Concentrated nitric acid in presence of concentrated sulphuric acid H two S O four, तो क्या हो जाता है? Meta nitro meta nitro benzaldehyde बनता है। इसको अगर हम लोग सोडियम बोरोहाइड्राइड देते हैं, क्या देते हैं? N A B H four, sodium borohydride बोला जाता है इसको। तो इससे फाइनल प्रोडक्ट बन जाता है हम लोगों का। फाइनल प्रोडक्ट क्या है? Meta nitro, meta N O two, meta nitro benzyl alcohol. Meta nitro, meta position पे जो एनओ टू था वो एनओ टू ही रह जाएगा, ठीक है। सिर्फ सी एच ओ जो है वो C H O, C H two O H में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो आज हम लोग सारे जो कन्वर्शंस है, इंपॉर्टेंट कन्वर्शंस, वो सारे देख चुके हैं। अगर आप लोगों का फिर भी कोई भी जगह में प्रॉब्लम फेस करते हैं तो आप लोग प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, या तो आप लोग मैसेज भी कर सकते हो, ठीक है। Okay then, thank you students.